हम करते हैं साधारण ब्याज का 11 सवाल 11th question पढ़ लेते पहले 8% वार्षिक शरल ब्याज की दर से कितने वर्ष में 600 रुपया का ब्याज 168 रुपया होगा एकदम सेंबल से सवाल है लिए कि सब कुल दिया हुआ है ब्याज दर दी हुई है हमें निकालना क्या है समय कितना लगेगा तो चली सॉल्व करते हैं ब्याज दर दी हुई है ब्याज दर यानि रेट दिया हुआ है आठ प्रतीशत मूल दं क्योंकि 600 रुपय का ब्याज 168 रुपया तो 600 रुपया क्या है मूल धन है मूल धन यानि प्रिंसिपल 600 रुपया और ब्याज थी होई है साधारन ब्याज यानि सिंपल इंट्रिस्ट दिया हुआ है 168 रुपया वह में निकालना क्या है दियों है निकालना है हमेश समय यह हम दंद्रिस्ट के इंट्रिस्ट के फोर्मृले से संपली सॉल्व की तो वो simple interest का simple सा formula पता है हमें P into T into R divided by 100 तो सारी चीज़े simple simple से लिख हुई है तो simple simple से हम लोग भी simple से लिख देंगे simple interest कितना है simple interest है 168 रुपए बराबर principle यानि मूल धन क्या है 600 रुपए समय है नहीं है समय निकालना है समय टी वर समय माना और R दिया हुआ है आठ प्रतिशत आठ बटा 100 तो चली हम यहीं पर काट लेते हैं किया जाएगा 00 कट गया और बचा कितना यहां पर 168 और यह 6 गुना आठ गुना टी तो टी को यहां पर छोड़ देते हैं और बाके सारे नंबर इधर अब यह दोनों नंबर टी के साथ गुना है तो दोनों के दोनों इसके साथ भाग हो जाएंगे तो 168 बटा 6 गुना आठ बडाबर टी अब काटे हैं यह कट जाएगा 8 तुनी 16 और 21 अब यह 3 से कटेगा 3 तुनी 6 तुनी 6 तुनी 21 यानि टी बडाबर कितने हो गये साथ बड़ा दो वर्स अब साथ बड़ा दो वर्स साथ बड़ा दो वर्स मतलब साढ़े तीन साल यानि 3.5 वर्स मतलब तीन वर्स और 6 महीने यह हो गया एंसर तो इसका मतलब क्या है कि आठ पटीशत वार्चिक सरल ब्याज दर से 600 रुपया साढ़े तीन साल बाद 168 रुपया ब्याज देगा कि सुची कितना सारा ब्याज मिल रहा है तरीका पैसा 168 रुपया पैसा चपितना सीर हाज दिसका में थाज़ग कि शीन साह्चाव